Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का रिवीजन, superfast revision करेंगे विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का। देखिए, तो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण में जो हमारा सिलेबस है उसमें हमें पढ़ना है विद्युत चुम्बकीय प्रेरण की परिभाषा कि विद्युत चुम्बकीय प्रेरण होता क्या है। देन उसके बाद फैराडे का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, फैराडे का नियम एग्जाम में बहुत ज़्यादा आता है। <clears throat> फैराडे का नियम, लेंज का नियम अच्छे से करके जाइए। प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या होता है और प्रेरित विद्युत धारा क्या होती है, लेंज का नियम पढ़ेंगे। भंवर धाराएं बताऊंगा। स्वप्रेरकत्व का डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और अन्योन्य प्रेरकत्व का डेरिवेशन। उसके बाद प्रत्यावर्ती धारा जनित डायनामो, आई थिंक इसको सिलेबस से आउट कर दिया गया है, तो ये वाला पार्ट जो है हमको शायद डायनामो बस वाला पार्ट नहीं पढ़ना है, फिर भी इसकी वर्किंग मैं आपको बता दूंगा कि इक्वेशन कैसे बनता है इसका, ये हम आपको बता देंगे, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले देखिए जो टॉपिक है इस चैप्टर में हमारा वो ये है कि चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है। सबसे पहला टॉपिक है कि चुंबकीय फ्लक्स क्या हुआ करता है। ये मान लीजिए आपके पास में कि कोई आपके पास में ये कोई क्षेत्र दिया गया है, ओके, इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ, यस। <clears throat> आपके पास में मान लीजिए कि ये कोई आयताकार तल दिया गया है, इस तल से निकलने वाली, इस तल के लंबवत, इस तल के लंबवत अगर मैं बोलूँगा कि ये क्या निकल रही हैं, ये चुंबकीय बल रेखाएं हैं। अगर मैं बोलूँगा चुंबकीय बल रेखाओं का कोण तल के साथ कितना है, चुंबकीय बल रेखाओं का कोण तल के साथ कितना है, तो आप बोलेंगे 90 डिग्री, क्योंकि तल की दिशा जो होती है ये है तल की दिशा, ये तल के साथ कोण है, तल की दिशा मत कहिए, तल कहेंगे, तल के साथ जो कोण है वो 90 डिग्री है। अगर मैं कहूँगा कि ये तल का अभिलंब है, ये देखिए तल का अभिलंब जनरली हम लोग ऊपर की ओर लिया करते हैं, इसको हम एन कैप बोलते हैं। तो अब चुंबकीय क्षेत्र भी तल के अभिलंब की दिशा में ही निकल रहा है, तो ये देखिए, तो यदि मैं बोलूँगा कि बी का सदिश बी का एन कैप के साथ कोण कितना है, तो आप बोलेंगे 0 डिग्री। दो कोण हुआ करते हैं, हमारे काम का कौन सा कोण है, हमारे काम का ये वाला कोण है, ओके। तो किसी सदिश में से दिए गए क्षेत्र में से, सदिश में से नहीं, दिए गए क्षेत्र में से अभिलंबवत गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। कैसी? अभिलंबवत गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या। वही वही बल रेखाएँ शामिल होंगी जो अभिलंबवत होंगी। अगर कोई बल रेखा अभिलंबवत नहीं है तो उसे हमको शामिल नहीं करना है। अगर कोई बल रेखा अभिलंबवत नहीं है तो फिर क्या करना है? मान लीजिए ये हमारे पास तल है और यहाँ से ये देखिए, यहाँ से जो है एक बल रेखा आ रही है इस तरीके से, ये आ रही है, इसको पेनेट्रेट करके जा रही है, नीचे से ऊपर की तरफ जो है इसको ये भेद करके जा रही है। तो अब देखिए तल तो ये है, तल तो ये है, तो ये जो रेखा है ये तल के साथ कितना कोण बना रही है? थीटा कोण बना रही है। तल के साथ कितना कोण बना रही है? थीटा कोण। अब ये पूर्ण रूप से तल के लंबवत नहीं है, तो ये जो आपके पास चुंबकीय क्षेत्र का सदिश है ये तल की दिशा में कितना घटक तोड़ेगा? B cos theta. Okay, एक चीज़ यहाँ पे थीटा तो हम ऊपर वाला लेते हैं, तो इसको थीटा मत लीजिए, थीटा ये ले लीजिए, नहीं तो पूरी कहानी साइन के टर्म्स में आ जाएगी। हाँ, तो ये देखिए अगर ये थीटा है तो ये कंपोनेंट जो तल के लंबवत यानी कि अभिलंब की दिशा में, तल के अभिलंब की दिशा में जो घटक टूटेगा वो होगा बी कॉस थीटा, और तल की दिशा में जो घटक टूटेगा वो क्या होगा? बी साइन थीटा। जी हाँ, तो बताइए <coughs> फ्लक्स के रूप में कौन सा घटक माना जाएगा? बी कॉस थीटा माना जाएगा या बी साइन थीटा माना जाएगा?
B cos theta.
बिल्कुल सही। तो जो फ्लक्स का घटक होगा यहाँ पे, फ्लक्स का घटक होगा बी कॉस थीटा। ये इस बिंदु से है। अगर मान लीजिए इस पूरी प्लेट का क्षेत्रफल कितना है? ए है, इस पूरी प्लेट का क्षेत्रफल ए है, तो जब एकांक बिंदु से निकलने वाला, एकांक क्षेत्रफल से निकलने वाला फ्लक्स बी कॉस थीटा है, तो पूरे दिए गई शीट से, पूरे दिए गए आयताकार पृष्ठ से निकलने वाला जो फ्लक्स होगा, टोटल फ्लक्स फाई बराबर B cos theta into A. Okay, so हम क्या लिखेंगे? Phi is equal to B A cos theta. और यदि हम सदिश के गुणन नियम का प्रयोग करें तो phi equal to B dot A. Note करिए, phi equals to B dot A, ये है मुख्य फार्मूला इस चैप्टर का फ्लक्स निकालने के लिए, phi is equals to B dot A. Okay, अगर क्षेत्रफल छोटा है, दूसरे कलर से दिखाऊंगा, अगर क्षेत्रफल आपके पास मान लीजिए ये छोटा सा है, इतना सा है, ओके, तो क्या होगा? तो आपका छोटा सा फ्लक्स निकलेगा उस समय d phi is equal to B dot D S. उस छोटे से क्षेत्रफल का नाम है D S. D phi is equal to B dot D S. तो फाई कितना होगा उस समय, पूरे पृष्ठ में आपको समाकलन करना पड़ेगा। फाई निकालने के लिए integration of d phi that is equal to integration of B dot D S. तो ये दो फॉर्मूले मेन नोट करिए, एक तो आपको ये वाला नोट करना है और दूसरा आपको ये वाला नोट करना है। बोलो क्लियर है एकदम अच्छे से?
Yes sir.
नोट करिए। तो आपने देखा कि हमारे पास जो फ्लक्स का फार्मूला होता है, फ्लक्स के हमने मेजरली तीन फार्मूले देख लिए, जो उनको भी एक बार मैं फिर से यहाँ पे लिखूंगा। पहला फार्मूला मैंने देखा आपके लिए छोटे से पॉइंट के लिए d phi is equals to B dot D S. किसी किसी किताब में आपको बी डॉट डी ए भी लिखेगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा, यदि आप इसको ओपन कर देते हैं तो d phi is equal to mod B यानी only B, mod D S यानी कि डी एस और कॉस थीटा। याद रखिएगा कि यहाँ पर जो थीटा है वो किसके किसके बीच का कोण है, वह बी के सदिश और तल के लंबवत सदिश। डी एस वेक्टर मतलब तल के लंबवत सदिश के बीच का कोण है, तल के लंबवत सदिश के बीच का कोण है अपने पास में। सो ये हो गया अपने पास में डी फाई। फिर इसके बाद एक और फार्मूला मैंने आपको बताया कि अगर आप इंटीग्रेट कर देंगे तो phi is equals to integration of B dot D S. Specially जो डिफ़िकल्ट न्यूमेरिकल होते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम, उसमें ये लोग ये वाला फार्मूला यूज़ करवाएंगे आपसे। देन इसके बाद एक और जो बहुत काम चलाऊ फार्मूला है वो है दिए गए तल के लिए <clears throat> phi is equal to B into पूरा पृष्ठ एरिया ए, खोलने पर मिल जाता है phi is equal to B A cos theta. और अगर ये यही मान लीजिए कि अगर ये किसी प्रकार की कुंडली है, ये अभी मैंने तल लिया था, और अगर ये किसी प्रकार की कुंडली है तो फ्लक्स जो होता है वो एन गुना हो जाता है। फ्लक्स कितने गुना हो जाता है? एन गुना। तो आप ये समझ लीजिए कि फाई टोटल क्या इसके लिए, कुंडली के लिए, अगर आपके पास फाई टोटल कुंडली के लिए कितने फेरे वाली, एन फेरे वाली, तो अगर एक फेरे का फ्लक्स फाई है तो एन फेरों का फ्लक्स कितना होगा, एन फाई, और that is equals to N का मल्टीप्लाई कर दीजिए N B A cos theta. Note कर लीजिए phi total equal to N B A cos theta, ये भी फार्मूला आपके काम का है। <clears throat> फाई टी का मतलब फाई टोटल, समग्र flux equals to N B A cos theta. किसी कुंडली से बद्ध होने वाला संपूर्ण चुंबकीय फ्लक्स, यहाँ पर ये कुंडली के लिए इस बात को बता रहा है, केवल फेरों की संख्या आ गई है क्योंकि फेरों, फेरे बढ़ते जाते हैं तो फ्लक्स बढ़ता जाता है। <coughs> चलिए, तो ये देखिए दूसरा पॉइंट इसका है कि अगर आपके पास चुंबकीय फ्लक्स जो होगा phi is equals to N B A cos theta, वो हमने आपको बता दिया। अब फैराडे के नियम की बात आती है कि फैराडे के नियम क्या होते हैं। चलिए तो फैराडे के नियम पर डिस्कशन करते हैं। हेडिंग बनाइए फैराडे का नियम। फैराडे ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करे। <clears throat> इसमें उनका वो कॉइल वाला एक्सपेरिमेंट बहुत प्रसिद्ध है, जिसमें उन्होंने जो मेन इनका एक्सपेरिमेंट था वही नियम था, जिसमें इन्होंने मेन एक कॉइल लेकर के और उसके कॉइल के अक्रॉस चुंबक को वेरिएशन कराया। कॉइल लेकर के जो है चुंबक को वेरिएशन कराया नॉर्थ और साउथ, और वेरिएशन कराने के बाद इसमें से फ्लक्स का बदलाव किया। वेरिएशन कराने के बाद फ्लक्स का जो बदलाव हुआ, फ्लक्स के बदलाव को नोटिस करके उन्होंने कुछ नियम बताए। सबसे पहला नियम है कुलाम, इसका फैराडे का प्रथम नियम। फैराडे का प्रथम नियम, इस नियम को मैं बोलता हूं जब तक है जान। ये आपको याद रखाता है जब तक है जान। तो ये नियम बताता है फैराडे का नियम कि किसी चुंबक और आपके पास कॉइल रखे हुए हैं, तो चुंबक और कॉइल आसपास में रखे हुए चुंबक और कॉइल यदि रखी जाती है तो कॉइल को हिंदी में कुंडली बोलते हैं। कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल केवल तभी तक उत्पन्न होएगा जब तक कि फ्लक्स में परिवर्तन होता रहेगा, जब तक कि इससे बदलने वाला, जबकि इसका चुंबकीय क्षेत्र जो है वो बदलता रहेगा। <clears throat> जी हाँ, इसमें ये बताया गया कि अगर आपके पास में कोई कुंडली रखी हुई है और उसके समीपस्थ कोई चुंबक रखा हुआ है, तो जब तक इस कुंडली से जाने वाला चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तित होता रहेगा तब तक इस कुंडली में विद्युत वाहक बल बना रहेगा। जैसे ही चुंबक और कुंडली की सापेक्षिक गति रुक जाती है, वैसे ही विद्युत वाहक बल कितना हो जाता है, शून्य हो जाता है। ठीक है ना। तो क्या लिखेंगे इसमें, कुंडली में विद्युत वाहक बल केवल तभी तक उपस्थित रहता है जब तक कि, ये देखो जब तक आ गया ना, इसलिए इस रूल का नाम है जब तक है जान, जब तक कि इससे बद्ध, किससे बद्ध? कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में में परिवर्तन होता है होता है। तो जब तक चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहेगा तब तक विद्युत वाहक बल बनता रहेगा, ठीक है ना, तब तक विद्युत वाहक बल बनता रहेगा। <clears throat> ये आपका प्रथम नियम, इसको बोलते हैं जब तक है जान। ये केवल किसके बारे में बताता है? ये क्वालिटी के बारे में बताता है। क्वालिटी यानी कि कैसा नियम है ये? ये गुणात्मक नियम है, ठीक है ना, गुण के बारे में बताता है। आइए देख लेते हैं इसको, यहाँ पे किताब में किस तरीके से लिखा हुआ है। प्रथम नियम जरूर आसपास दिया होगा। तो <clears throat> ये देखिए, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी दो नियम हैं। नंबर वन, पहला नियम है कि जब किसी बंद परिपथ से गुजरने वाले चुंबकीय, भाई बंद परिपथ का मतलब क्या होता है, कुंडली कह लो, जब किसी बंद परिपथ से गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो परिपथ में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसके कारण परिपथ में प्रेरित धारा उत्पन्न होने लगती है। यह धारा केवल तब तक बहती है। देखिए इसने धारा का सहारा ले लिया। अब मैं आपको बताऊं धारा कब बहेगी, जबकि सर्किट क्लोज होगा। ये आपके पास मान लीजिए कोई छल्ला है और इस छल्ले के सामने ये विद्युत परिपथ है। छल्ला क्या हो गया, विद्युत परिपथ हो गया। और यहाँ पर आपने छल्ले के सामने चुंबकीय फ्लक्स को आप चेंज कर रहे हैं। इससे जाने वाला जो चुंबकीय फ्लक्स है, आप मैग्नेट को आगे पीछे करके बदल रहे हैं, तो मैग्नेट आगे पीछे होगा तो इसके टर्मिनल पर प्लस कहीं पर जनरेट होगा और टर्मिनल पर माइनस कहीं जनरेट होगा। फिर भी धारा तो नहीं बहेगी। <clears throat> क्यों? क्योंकि सर्किट कंप्लीट नहीं है। और सर्किट कंप्लीट होने के बाद भी, सर्किट कंप्लीट नहीं है तो भी विद्युत वाहक बल रहेगा, प्रेजेंट रहेगा, ये प्लस और ये माइनस। तो मैंने जो अपनी बात कही है विद्युत वाहक बल के तरीके से कही है, बुक में लिखा है धारा के तरीके से। तो आप जो इस्तेमाल करना चाहें दोनों सही है, ठीक है। तो जब किसी बंद परिपथ में गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। बिल्कुल सही बात है। सबसे पहले क्या उत्पन्न होगा बच्चों? प्रेरित विद्युत वाहक बल यानी कि वोल्टेज।
अगर सर्किट आपने बंद कर दिया, बल्ब बल्ब लगा दिया है, तो फिर धारा उत्पन्न होगी, तो धारा उत्पन्न होगी और ये धारा तब तक बहेगी जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहता है। देखो जब तक आ गया ना, इसलिए इस नियम का नाम याद रखता हूं, जब तक है जां, ठीक है ना। तो कब तक है जां? जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहेगा तब तक आपका प्रेरित विद्युत वाहक बल रहेगा, और सर्किट कंप्लीट है तो प्रेरित विद्युत वाहक बल धारा भी बहाने लगेगा। इसको बोलते हैं प्रथम नियम, और यह नियम गुण के बारे में बताता है। इसको गुणात्मक नियम भी मैं बोलूँगा कि यह नियम गुणात्मक नियम है। अब फैराडे के द्वितीय नियम के बारे में बात कर लेते हैं। फैराडे का जो द्वितीय नियम है वो गुणात्मक यानी गुण के बारे में तो ना हो करके यह किसके बारे में था? परिमाणात्मक। ये परिमाण देता था, परिमाण देता था। <clears throat> परिमाण यानी दो चीजें होती है, एक होती है क्वालिटेटिव, एक होती है क्वांटिटेटिव। समझ गए ना? जैसे बोलोगे वो लड़का बहुत अच्छा है, बट वो लड़का बहुत अच्छा है ये तो उसका गुणात्मक नियम हो गया। अब उस लड़के के परसेंटेज कितने हैं ये देगा उसका परिमाण। तो ये परिमाणात्मक नियम है। कौन सा? द्वितीय नियम। द्वितीय नियम कहलाता है किस तरीके से? द्वितीय नियम ये कहलाता है <clears throat> कि जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है, इसके सिरों में आने वाला प्रेरित विद्युत वाहक बल, जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है जिसको हम ई बोलते हैं, कुंडली के सिरों के मध्य में आने वाला विद्युत वाहक बल प्लस और माइनस ई बोलते हैं। वो जो होता है वो फ्लक्स में परिवर्तन के दर के अनुक्रमानुपाती होता है। तो ई प्रोपोर्शनल टू फ्लक्स में परिवर्तन की दर। तो फ्लक्स है भैया कितना? फ्लक्स का परिवर्तन डेल्टा फाई, दर यानी कि समय के सापेक्ष में अपॉन डेल्टा टी। तो मान लीजिए आपके पास किसी कुंडली से टी वन समय में बद्ध फ्लक्स फाई वन था और फिर आपने मैग्नेट मूव किया तो टी टू समय में बद्ध फ्लक्स कितना हो गया? फाई वन, फाई टू। तो भैया फ्लक्स में परिवर्तन बराबर कितना हुआ? Phi two minus phi one. समय में परिवर्तन कितना हुआ? T two minus T one. Okay, तो अगर डेल्टा टी समय में डेल्टा फाई फ्लक्स बदलता है तो एकांक समय में कितना फ्लक्स बदलेगा? Delta phi upon delta T. और फैराडे ने बताया ये क्या है? ये है फ्लक्स परिवर्तन की दर। ये जो आ गया है ये आ गया है फ्लक्स परिवर्तन की दर।
और फैराडे ने बताया कि जो विद्युत वाहक बल होता है वो फ्लक्स परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है। बस इतना ही बताया था, इसके आगे एक लाइन भी नहीं, इसके आगे का काम लेंज ने किया था। तो जो विद्युत वाहक बल होता है वो फ्लक्स परिवर्तन की दर के समानुपाती होगा। मतलब समझो बच्चों, E directly proportional to delta phi है, मतलब जितना जोर का फ्लक्स बदलेगा उतना ज़्यादा विद्युत वाहक बल आएगा। दूसरा, समय में परिवर्तन के व्युत्क्रमानुपाती है, मतलब जितना कम समय लोगे <clears throat> उतना ज़्यादा विद्युत वाहक बल भी क्रिएट होगा। फ्लक्स बदलने का समय जितना कम होगा उसका विद्युत वाहक बल उतना ज़्यादा होगा। तो यही होता है कि जब आप किसी स्विच को ऑफ करते हो, पहले क्या रहता है ऑन, और फिर क्या होता है ऑफ। तो जैसे ही आप ऑन करते हो तो चुंबकीय क्षेत्र बहुत बड़ा स्टैब्लिश हो जाता है, इतना वेक्टर बन गया। और जैसे ही आपने ऑफ किया चुंबकीय क्षेत्र बिल्कुल तुरंत क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है, मरने को आ जाता है। तो इतना बड़ा परिवर्तन होता है, और कितने सेकंड में, बहुत छोटे सेकंड में। मतलब फ्लक्स का परिवर्तन जो है बहुत ज़्यादा है <clears throat> और समय का परिवर्तन क्या है, बहुत ही कम है। इसलिए एक लार्ज ईएमएफ पैदा होता है, एक बहुत बड़ा ईएमएफ पैदा होता है, जिसकी वजह से आपको इलेक्ट्रिकल स्विच को ऑन करते समय या ऑफ करते समय आपको स्पार्किंग दिखा करती है। कभी-कभी होती हमेशा है, दिखना ना दिखना एक अलग बात है, आपको स्पार्किंग दिखा करती है। तो सवाल भी आता है कि विद्युत उपकरणों को ऑन या ऑफ करते समय स्पार्किंग क्यों हुआ करती है। तो ये देखा आपने कौन सा नियम, फैराडे का द्वितीय नियम। <clears throat> इसको पढ़ देता हूं मैं, गुणात्मक रूप से क्या नियम कहता है ये, गुणात्मक नहीं परिणात्मक है ये। प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। जी हाँ, प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। यदि फ्लक्स परिवर्तन की दर एक समान रहती है तो उत्पन्न विद्युत वाहक बल स्थिर रहता है। ये दूसरी लाइन को मैं समझाऊंगा, बट पहली लाइन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, सेकेंड लॉ जो है, उसको समझाने के लिए देखिए। <clears throat> मान लीजिए पहला फ्लक्स फाई वन था, दूसरा फ्लक्स फाई टू है टी समय के बाद, तो परिवर्तन कितना हो जाएगा, phi two minus phi one upon T. Yes, तो ये था फैराडे का द्वितीय नियम, ये था फैराडे का द्वितीय नियम। जी हाँ, ये था फैराडे का द्वितीय नियम। अब इसके बाद आगे करते हैं लेंज का काम शुरू होता है। लेंज साहब आ जाते हैं। तो लेंज साहब ने कहा कि E is proportional to delta phi by delta T, तो हमारे पास था ही। तो लेंज ने कहा E is equals to K delta phi by delta T, और प्रायोगिक रूप से एक्सपेरिमेंट करने पर के का मान माइनस एक आता है। So E is equal to minus one delta phi upon delta T. ठीक है, इसको हल करते हैं। सो लिखा जाता है E is equal to minus of delta phi by delta T. जी हाँ, E is equal to minus of delta phi by delta T. ये फाइनली लेंज के नियम के बाद जो परिणाम आया है वो है। ये फैराडे का नियम ये नहीं है, फैराडे ने माइनस साइन की कोई बात नहीं करी थी, लेंज ने करी थी। और लेंज ने बताया कि माइनस चिन्ह इस बात का घोतक है कि जो प्रेरित विद्युत वाहक बल है और वह हमेशा फ्लक्स में परिवर्तन का क्या करेगा, विरोध करेगा, क्योंकि दो लोग यहाँ पे एक दूसरे के एंटी हैं, एक ई और minus delta phi. Delta phi क्या है, फ्लक्स में परिवर्तन, और ई क्या है, फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करेगा कौन, विद्युत वाहक बल। तो विद्युत वाहक बल चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करता है। Yes, this is called Lenz law. Note कर लीजिए इसको अच्छे से प्लीज। अब आप यहाँ पर आपने सवाल पूछा है कि सर विरोध क्यों होता है, और विरोध हुआ सो हुआ, उस विरोध के बाद धारा कैसे बनी। तो माइकल फैराडे ने पहली चीज़ ये एक्सपेरिमेंट किया, और एक्सपेरिमेंट से उनको कुछ बढ़िया बातें सामने आने को मिली। देखो भाई क्या होता है। <clears throat> जैसे ये अपने पास में एक कॉइल रखी हुई है, परिनालिका के ऊपर आपने कॉइल बना ली है, ये आपके पास में कॉइल है, इसका एक सिरा यहाँ से गया होगा, और आपको पता है कि जब किसी परिनालिका में से धारा जाती है तो इसका एक सिरा उत्तरी ध्रुव बन जाता है, एक सिरा दक्षिणी ध्रुव बन जाता है। ठीक है, ये बात आपको पता है। अब देखिए यहाँ पर फैराडे ने जब वो चुंबक लेकर के आते हैं नॉर्थ पोल, सपोज नॉर्थ लेके आए, तो जैसे ही इसको आगे करते हैं, चुंबक को आगे करेंगे, तो चुंबक जब एकदम पीछे था, जब एकदम पीछे था तो उससे जाने वाला फ्लक्स कितना था, जीरो था। बोले था कि नहीं था?
Yes sir.
और जैसे ही चुंबक बहुत उसके क्लोजेस्ट आता है तो उससे आने वाला, मतलब फाई मिनिमम तो जीरो था, और जैसे ही चुंबक उसके क्लोजेस्ट आता है तो उससे आने वाला फ्लक्स फाई अधिकतम जीरो से हीरो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बोलो?
Yes sir.
Okay, अधिकतम हो गया। फ्लक्स में परिवर्तन हुआ, फ्लक्स में परिवर्तन हुआ फ्लक्स में परिवर्तन हुआ तो इस पॉइंट पर क्या उत्पन्न होगा? इस पॉइंट पर उत्पन्न होगा प्रेरित विद्युत वाहक बल। इस पॉइंट पर उत्पन्न होगा प्रेरित विद्युत वाहक बल। डेफिनेटली कोई प्लस हो जाएगा और कोई क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। डन। अब विरोध की बात करते हैं कि भाई विरोध क्या होता है। अगर आपके पास ये सर्किट में एक गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है, मतलब ये सर्किट क्लोज है, ये सर्किट आपका क्लोज है, तो जब आप इस मैग्नेट को, इस छल्ला, इसका जो पहला छल्ला है, जो पहला छल्ला है, इस मैग्नेट को पास में लेके आते हैं, तो आपको ये बताया मैंने कि रूल से, लेंज के रूल से, कि इस छल्ले में बनने वाली प्रेरित धारा की दिशा कुछ इस प्रकार होती है कि यह फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करे। फ्लक्स में परिवर्तन क्यों हो रहा है? क्योंकि ये चुंबक इसके पास में आ रहा है। तो ये जो कॉइल है ये कुछ इस प्रकार बिहेव करेगी कि यह चाहेगी कि ये चुंबक मेरे पास ना आए, और इस बात का विरोध जताने के लिए ये कॉइल जो होगी ये खुद में क्या बिहेव करेगी? नॉर्थ पोल का। मतलब इसका जो फ्रंट है वो नॉर्थ पोल बन जाएगा। और भैया नॉर्थ पोल का मतलब याद होगा आपको, north pole anti, anti police बुला लेगी। एंटी मतलब नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल मतलब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसमें करंट अपने आप स्वतः अपने आप इसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट जनरेट हो जाएगी। ये करंट जनरेट हो गई इसमें और ये इसका विरोध करेगी। अब सवाल उठा कि सर ये करंट आई कहाँ से? जो आप अपनी यांत्रिक ऊर्जा खर्च कर रहे हो इसको पास में लाने में, वही यांत्रिक ऊर्जा इसमें किसमें बदल गई? विद्युत ऊर्जा में। किसमें बदल गई? विद्युत ऊर्जा में। तो वो जो यांत्रिक ऊर्जा आप ला रहे थे वो यहाँ पर विद्युत ऊर्जा में बदल गई और कॉइल में करंट डेवलप हो गई। कॉइल में करंट डेवलप हो गई और कुछ इस प्रकार की करंट डेवलप हुई है कि वो यहाँ आप आगे लाओगे तो आपका विरोध करेगी। तो कुल मिला के जो आपका ही काम है वही आपके मसल्स का वर्क, आपका यांत्रिक कार्य ही यहाँ पर विद्युत ऊर्जा के रूप में सामने आ रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप वर्क करते जाएँगे और विद्युत ऊर्जा बनती जाएगी, आप वर्क करते जाएँगे विद्युत ऊर्जा बनती जाएगी। अब आप चुंबक को यदि पीछे ले जाएँगे तो उल्टा हो जाएगा। अगर आप चुंबक को पीछे ले जाते हैं तो भैया ये कॉइल कहेगी कि अरे अरे देखो देखो नॉर्थ पोल पीछे जा रहा है, उसको पीछे मत जाने दो। तो नॉर्थ पोल के पीछे जाने का विरोध करेगी, मतलब ये क्या बन जाएगी इस समय, अब ये साउथ पोल बन जाएगी कॉइल। और साउथ पोल मतलब कौन सा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट इसमें जनरेट हो जाएगी, जो कि इस नॉर्थ को आकर्षित करेगी और इसके पीछे जाने का विरोध करेगी। तो इस तरीके से कॉइल का धर्म है कि वो परिवर्तन का विरोध करे, फ्लक्स के परिवर्तन का विरोध करे, बढ़े तो बढ़ने ना दे, घटे तो घटने ना दे, और फ्लक्स क्या रहे, समान रहे। और अगर फ्लक्स समान रहेगा तो क्या हो जाएगा भैया, E इक्वल टू होता है delta phi upon delta T, minus sign लगा लो प्रवृत्ति के लिए। तो अगर फ्लक्स समान रहेगा मतलब फाई टू भी रहेगा वही, फाई वन भी रहेगा वही, तो E is equal to minus phi two minus phi one, change in flux कितना हो जाएगा, zero. Change in flux zero, zero बटे जीरो समय आंसर बराबर बेटा जीरो। मतलब फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होने दोगे तो विद्युत वाहक बल ही जनरेट नहीं होगा, ई बराबर कितना, जीरो। ये चाहती है कॉइल कि फ्लक्स में परिवर्तन ना हो, और फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होगा तो बेटा विद्युत वाहक बल बनेगा कैसे, ठीक है। तो ये, और दूसरी बात, तो इस तरीके से यहाँ पे कॉइल के सामने आप मूव करते हो किसी चुंबक को तो विद्युत वाहक बल इस प्रकार का जनरेट होता है। सवाल दूसरा आया, क्यों जनरेट होता है, क्यों क्यों जनरेट होता है, ये तो हमने बताया ना कि जनरेट होता है तो ऐसा ऐसा होता है। तो भाई साहब ये क्या हम पढ़ रहे थे, फैराडे का नियम, फैराडे का नियम। और नियम के पीछे क्यों नहीं लगाया जा सकता है, अभी तक की चीज में हम नियम के पीछे क्यों नहीं लगा सकते हैं। हम ये ऐसा सवाल हमको कहीं नहीं मिलेगा कि फैराडे का नियम क्यों होता है। हमने यही कहा कि जब तक चुंबक मूव करेगा तब तक विद्युत वाहक बल बनेगा। क्यों बनेगा? क्योंकि जब तक चुंबक मूव करेगा तब तक इसके चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा, और किसी कॉइल में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किए जाने पर, फ्लक्स में परिवर्तन होने पर क्या आता है, उस पे विद्युत वाहक बल आता है। क्या आता है? विद्युत वाहक बल। और कहोगे क्यों आता है? अरे तो यही तो अपने नियम में बताया था फैराडे साहब ने कि अगर कॉइल में फ्लक्स का परिवर्तन करोगे तो चुम, तो क्या आता है? विद्युत वाहक बल आता है। तो नियम पर हम सवाल खड़े नहीं कर सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है, हमें नियम को एज इट इज याद रखना पड़ेगा। जैसे कूलाम का नियम, दो आवेशों के बीच में बल लगता है, क्यों लगता है? अरे वो नियम है भाई, उसी नियम से पूरी की पूरी Physics चलेगी कि दो आवेश हैं उनके बीच में बल लगता है। इसीलिए यहाँ पर अगर कोई कुंडली रखी हुई है, उसके समक्ष कोई चुंबक रखा हुआ है और अगर वो मूव करेगा तो विद्युत वाहक बल जनरेट होगा। जब तक मूव करेगा, जब तक गति करेगा, तब तक विद्युत वाहक बल बनेगा। ये नियम है फैराडे का प्रथम नियम। ठीक है छत्रपाल, क्लियर हो गया?
Yes sir.
हम्म। तो भैया <clears throat> अब विद्युत चुम्बकीय प्रेरण की परिभाषा पढ़ लेते हैं। वैसे अब तक आपको क्लियर हो चुकी होगी विद्युत चुम्बकीय प्रेरण क्या है। मैं तो यही कहूंगा कि यह विद्युत और चुंबक की आपसी जुगलबंदी है, क्योंकि इसके पहले हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने अपने एक्सपेरिमेंट में दिखाया था कि चुंबकीय क्षेत्र से, सॉरी, विद्युत से चुंबकीय क्षेत्र बनाया जा सकता है। हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने बताया। और इसके जवाबी हमले में माइकल फैराडे ने बताया कि अगर तुम मुझे चुंबकीय क्षेत्र दे दो तो मैं उससे विद्युत उत्पन्न कर सकता हूं। बोलो यस कि नो?
Yes sir.
भाई एक ने बताया कि मैं विद्युत मुझे दे दो तो मैं चुंबकीय क्षेत्र बना सकता हूं। उसके बाद यह आए भाई साहब, इन्होंने बताया कि मेरे पास अगर चुंबक है तो मैं विद्युत बना सकता हूं। मतलब एक ने विद्युत से चुंबकीय क्षेत्र निकाल दिया, विद्युत क्षेत्र की मदद से किसको पैदा कर दिया? चुंबकीय क्षेत्र को पैदा कर दिया। और एक ने चुंबकीय क्षेत्र से किसको पैदा कर दिया? विद्युत क्षेत्र को पैदा कर दिया। इस जुगलबंदी को, इस आपसी दोस्ती को बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। मतलब फीलिंग की बात है, परिभाषा की बात नहीं कर रहा हूं मैं। इसे बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। और ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट बन जाता है जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म आगे आपको जाके विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नाम से नहीं मिलेगा कुछ, आगे की पढ़ाई में आपको जो भी मिलेगा वो मिलेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। गूगल में भी सर्च करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म ही भाषा में इस्तेमाल होगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, विद्युत चुंबकत्व।
ठीक है ना। <clears throat> तो अब विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या कहलाता है? सिंपल हमारी जो भाषा में चलती है, ये तो बड़े तौर पे हमने एक समझने के लिए बात कर ली कि इससे ये बना, इससे ये बना, इसलिए इन दोनों के बीच में आपसी संबंध है। इस आपसी संबंध को ही बोलते हैं अपन विद्युत चुंबकीय प्रेरण। अब सिंपल लैंग्वेज में बात की जाए तो क्या है हमारी परिभाषा में विद्युत चुंबकीय प्रेरण की अगर आपके पास कोई कंडक्टर, कोई पदार्थ, कोई कुंडली रखी हुई है, जब कोई चुंबक और एक कुंडली के मध्य, एक कुंडली के मध्य आपेक्षिक गति होती है तो उस कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। जब किसी चुंबक और एक कुंडली में आपेक्षिक गति होती है तो उस कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, और यदि कुंडली बंद है तो उसमें धारा भी प्रवाहित होने लगती है। कुंडली में उत्पन्न विद्युत वाहक बल को प्रेरित विद्युत वाहक बल तथा धारा को प्रेरित धारा कहते हैं। यह घटना विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाती है। वेरी नाइस, तो ये डन, क्वेश्चन क्लियर हो गया बच्चों।
Yes sir.
Okay, so this is विद्युत चुंबकीय प्रेरण। और उस एक्सपेरिमेंट की जो मैंने बात करी थी, लेंज की नियम से समझाई है कि प्रेरित धारा क्यों होती है। चुंबक आया, प्रेरित धारा कुछ इस तरीके की डेवलप हुई कि इस चुंबक के आगमन का विरोध करे, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर एन नॉर्थ को नॉर्थ यानी एंटी पुलिस बुला लेगी, यानी नॉर्थ पोल का क्रिएट हो जाएगा। और नॉर्थ पोल की तीर से तीर मिलाइए, देखिए ये बन गया ये वाला तीर और ये बन गया ये वाला तीर। इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज दिशा में ये करंट फ्लो होने लगी। और इस विरोध को, और इसी विरोध को, ये जो विरोध आपका हो रहा है, इस विरोध को ख़त्म करने के लिए, काउंटर करने के लिए हम चुंबकीय चुंबक को इस इधर की तरफ मूव करेंगे और जो ऊर्जा हम यहाँ लगा रहे हैं वह ऊर्जा यहाँ पर विद्युत ऊर्जा के रूप में बदल करके जन्म ले लेगी। अर्थात विद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो लेंज का नियम है वो किस प्रकार के संरक्षण की तस्दीक करता है, उसकी पालना को साबित करता है, यह बताता है ऊर्जा संरक्षण का नियम। ठीक है ना। तो जो द्वितीय नियम है वो किसके अक्रॉस है, किसके अनुसार है, वह ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुसार है कि मतलब हमारे शरीर की जो यांत्रिक ऊर्जा है, किस प्रकार की ऊर्जा का संरक्षण होता है, यांत्रिक ऊर्जा जो होती है वो बदलती है किस ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा में। यांत्रिक ऊर्जा जो हमारे शरीर की जो हम खर्च कर रहे हैं चुंबक को मूव करने में, वह विद्युत ऊर्जा में बदलती है। अतः यह द्वितीय नियम जो है ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुकूल है। और इस लाइन को आप पढ़ लीजिए, जो जो मैंने समझाया है वो यही है कि चुंबक और कुंडली के मध्य प्रतिकर्षण का कार्य करने लगता है। इस प्रकार प्रतिकर्षण के, के बल के विरुद्ध चुंबक को कुंडली के पास लाने में कार्य करता है। यही यांत्रिक कार्य ऊर्जा विद्युत ऊर्जा अर्थात प्रेरित धारा के रूप में परिवर्तित हो जाती है।
अब जब दोबारा वापस ले जाओगे तो भैया आकर्षण हो जाएगा। आकर्षण के विरुद्ध काम करोगे तो भी आकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, और दोबारा जो आपका किया गया कार्य है वह संरक्षित हो जाएगा विद्युत ऊर्जा के रूप में। डन।
सर
हाँ जी बोलो।
सर जब चुंबक कुंडली के पास लाया जाता है तो ये नॉर्थ पोल का काम करने लगता है कुंडली का सिरा तो धारा एंटी क्लॉकवाइज
हाँ हाँ, नहीं नहीं, चुंबक कुंडली के पास नहीं लाया जाता है, डिपेंड करता है कि आप चुंबक का कौन सा ध्रुव कुंडली के पास लाओगे। चुंबक से मतलब नहीं है बेटा।
यस सर मतलब कि ये कि ये एंटी क्लॉकवाइज आती है और दूसरे में क्लॉकवाइज।
हाँ हाँ, दूसरे में क्योंकि नॉर्थ आप, नॉर्थ आप दूर ले जा रहे हो, यहाँ देखो नॉर्थ आप दूर ले जा रहे हो तो ये कुंडली कहेगी कि मेरे अंदर से फ्लक्स का परिवर्तन मत करो, मतलब नॉर्थ को दूर मत ले जाओ, मैं नहीं चाहती हूँ कि नॉर्थ दूर जाए। तो नॉर्थ के दूर ना जाने के लिए बताओ ये क्या बन जाएगी, साउथ बनेगी कि नहीं बनेगी?
Yes sir.
हाँ, तो साउथ बनेगी, तो इसमें कैसी धारा क्रिएट हो जाएगी, क्लॉकवाइज। कैसी धारा? क्लॉकवाइज, ठीक है ना।
Yes sir.
और आपकी आँखें कहाँ लगी हुई हैं, आपकी जो क्लॉकवाइज धारा बन रही है <clears throat> इस तरफ से आप देख रहे हैं, ठीक है ना, इधर से आप देख रहे हैं,
Sir yes sir.
ठीक है। याद रखिएगा कि यदि आप जो है क्लॉकवाइज धारा इस तरीके से बन जाएगी। एक मिनट, आंखें किस तरफ लगी होंगी, ये इस तरफ, सॉरी इस तरफ आंखें हैं, हाँ। तो याद रखिएगा क्योंकि अगर एक सर्किट में आप धारा एक तरफ से आप क्लॉकवाइज देखेंगे तो दूसरी तरफ से आपको एंटी क्लॉकवाइज दिखाई होगी। कॉपी में एक पेन से छल्ला बना करके देख लीजिए और आगे पीछे देखिए, एक पेपर में बना लीजिए और आगे पीछे से देखिए, एक तरफ से आपको क्लॉकवाइज दिखाई देगी और एक तरफ से आपको एंटी क्लॉकवाइज दिखाई देगी। डन।
सर तो पूरे परिपथ में कौन सी वाली धारा बहेगी, एंटी क्लॉकवाइज वाली या क्लॉकवाइज वाली?
<clears throat> देखिए आपके देखने का तरीका अलग-अलग है। अब आपके पास यदि ये नॉर्थ है, अब आपको थोड़ा सा डाइपोल के बारे में बताना पड़ेगा बेटा। ये कुंडली है, ये सामने ऐसी दिख रही है, बोलो हाँ या ना।
Yes sir.
अभी आप, आपकी आंखें ऊपर से हैं तो ये इस तरीके से बन रही है। भाई आपके पास सिक्का होता है, सिक्के के दो फेस होते हैं। सिक्के के कितने फेस होते हैं? दो फेस। एक हेड होता है, पीछे वाला क्या होता है, टेल होता है कि नहीं होता है?
Yes sir.
हाँ, तो आपके सामने ये नॉर्थ रखा हुआ है तो इसका जो सामने वाला फेस है ये क्या बनेगा? नॉर्थ बनेगा।
Yes sir.
और अगर सामने वाला फेस नॉर्थ है तो ऑटोमेटिकली डाइपोल थ्योरी ये कहती है कि चुंबकीय द्विध्रुव कभी विलगित नहीं किए जा सकते हैं, अलग अलग नहीं किए जा सकते हैं। तो अगर ये नॉर्थ है तो उसके पीछे वाला रहेगा वो ऑलरेडी क्या रहेगा? साउथ रहेगा। समझ में आया?
Yes sir.
अब एक काम करिए आप, आप अपनी कॉपी का कोई पेज लीजिए और उसमें यहाँ पर बनाइए नॉर्थ पोल। नॉर्थ पोल मतलब कौन सी? एंटी क्लॉकवाइज करंट। ये लीजिए, बनाइए कॉपी का पेज थोड़ा सा छोटा सा एक ले करके उसको पहले सर्कल बना लीजिए और सर्कल में नॉर्थ पोल बनाइए। बना लिया?
Yes sir.
Current की डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज रख ली।
Yes sir.
अब उसका, उस पेज के टुकड़े को कॉपी से अलग करिए
Yes sir.
और उसको हवा में पलट करके देखिए, क्या आपको करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज दिखाई दे रही है?
Yes sir.
हाँ, और साउथ पोल दिखेगा। दिखेगा कि नहीं दिखेगा?
Yes sir दिख रहा है।
हम्म, तो जब आपकी आँखें इधर की तरफ होंगी, सामने की तरफ, ठीक है ना, तो यही आपको क्या दिखाई देगा?
Yes.
नॉर्थ पोल। और चुंबक सामने से आ रहा है, ये नॉर्थ है तो ये भी क्या है? नॉर्थ है। बोलो यस और नो,
Yes sir.
ठीक है ना। और उसी परिस्थिति में जो आपको पीछे वाला जो हिस्सा रहेगा, भाई चुंबक तो आगे से आ रहा है, बोलो यस और नो, तो सामने की तरफ से आपको तो नॉर्थ दिखेगा, मगर पीछे से आपको क्या दिखेगा?
Yes sir.
आपकी आँखें जो पीछे की तरफ हैं, पीछे की तरफ से आपको क्या दिखेगा? वो चीज साउथ।
Yes sir.
Clear हुआ ना? तो मतलब एक ही सिक्के में एक तरफ नॉर्थ है और पीछे की तरफ क्या है? साउथ है। इसको बोलते हैं चुंबकीय द्विध्रुव। क्या बोलते हैं?
चुंबकीय द्विध्रुव। Yes sir.
द्विध्रुव। समझ गए ना? मतलब कुछ ऐसा कि एक ही तरफ नॉर्थ है और पीछे की तरफ साउथ है, तो नॉर्थ से बल रेखाएँ निकलती हैं, साउथ में जाती हैं। नॉर्थ से बल रेखाएँ निकलती हैं, साउथ में जाती हैं। क्लियर हुआ?
Yes sir.
इसीलिए हमने पिछले चैप्टर में पढ़ाया है कि एक वृत्ताकार करंट कैरिंग कंडक्टर, एक वृत्ताकार धारावाही लूप किस प्रकार कार्य करता है? चुंबकीय द्विध्रुव का कार्य करता है। याद आया?
Yes sir.
हम्म, एक धारावाही वृत्ताकार लूप जो होता है वह चुंबकीय द्विध्रुव का कार्य करता है। चलिए, काफ़ी सारी इधर उधर की बातें हो गई हैं, टॉपिक पे वापस आते हैं। तो भैया हमारा हो गया कौन सा रूल? आपका फैराडे का प्रथम नियम, फैराडे का द्वितीय नियम। अब इसके बाद ये द्वितीय नियम के बाद है फैराडे के द्वितीय नियम से E is equal to d phi by D T minus का, इसमें लेंज का नियम भी इन्वॉल्व हो चुका है। फैराडे का द्वितीय नियम केवल और केवल बताता है कि E is directly proportional to delta phi upon delta टी। लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के अनुरूप है। अब इसके बाद आती है स्वप्रेरण की बात। अब इसके बाद आता है स्वप्रेरण और स्वप्रेरकत्व। तो मेरे से एक दिन क्वेश्चन बच्चे पूछ रहे थे कि स्वप्रेरण और स्वप्रेरकत्व में गुण क्या है। भैया स्वप्रेरण जो है वो घटना है और स्वप्रेरकत्व क्या है, वह कुंडली का गुण है। तो स्वप्रेरण घटना है और स्वप्रेरकत्व कुंडली का गुण है। अब देख लेते हैं कि स्वप्रेरण क्या है और स्वप्रेरकत्व क्या है। ये देखिए, आपके पास कोई कुंडली है और इसमें से आपने धारा चलाई आई, या आपने इसमें से धारा चलाई। अब देखो, याद करो कि जब आप किसी धारावाही कंडक्टर में से धारा भेजते थे तो इसके चारों तरफ क्या जनरेट होता था, विद्युत फ्लक्स। और जैसे ही धारा की मात्रा बढ़ाते जाते थे इसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र बढ़ता जाता था, ठीक है ना। तो आप यहां पर क्या कहते थे, यहां पर आप कहते थे कि B proportional to I। अरे भैया चुंबकीय क्षेत्र बढ़ेगा तो किसकी मदद से बढ़ेगा, फ्लक्स की मदद से बढ़ेगा। अब इसी को आप परिनालिका के केस में इस्तेमाल करते हो, इसी कंसेप्ट को, तो क्या <clears throat> अगर आपके पास धारा कांस्टेंट है, नियत धारा है, एक बैटरी लगी हुई है, तो क्या होगा, इसमें से एक जगह से फ्लक्स निकलेगा, दूसरे जगह पे जाएगा और ये बन जाएगी परिनालिका, अंदर से भी आ जाएगा। परंतु यदि धारा आपके पास बदलने वाली है, यहाँ पर आपने एक ट्रिगर लगा रखा है और आप धारा को बदलते जाते हो, और धारा जब भी बदलती है बच्चों तो यहाँ पे हमको लेना पड़ता है स्मॉल आई, क्योंकि बदलने वाली चीज़ जो होती है वो होती है बदलने वाली वेरिएबल स्मॉल आई। धारा जब तक कांस्टेंट है, नियत है, तब तक कैपिटल I ले लो, जैसे ओम्स लॉ में आपने लगाया V proportional to capital I, V equal to R I. क्यों? क्योंकि वहां पर आपके पास जो धारा थी वो नियत थी, फिक्स बैटरी थी, फिक्स रेजिस्टेंस था। अब यहां पर आपके पास धारा बदल रहे हैं, धारा बदलोगे तो फ्लक्स बदलेगा, फ्लक्स बढ़ता जाएगा। तो क्या लिखोगे कि किसी धारावाही कुंडली से फाई प्रोपोर्शनल टू आई, जितनी ज्यादा धारा उतना ज्यादा फ्लक्स, जितनी ज्यादा धारा होगी उतनी ज्यादा फ्लक्स होगी। फाई प्रोपोर्शनल टू आई, तो फाई इक्वल टू कितना हो गया, L I, phi equal to L I. यहां पर एल जो है ये कहलाता है स्वप्रेरकत्व गुणांक।
इसे स्वप्रेरकत्व भी कहते हैं, इसे कहते हैं कुंडली का स्वप्रेरकत्व। स्वप्रेरकत्व गुणांक नहीं, इसे कुंडली का स्वप्रेरकत्व कहते हैं कि कुंडली का स्वप्रेरकत्व कितना है। अब स्वप्रेरकत्व की परिभाषा देख लीजिए भाई, फाई बराबर एल आई, फाई बराबर एल आई। ओके, कैसे कैसे किया? फाई प्रोपोर्शनल टू आई, तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटा तो एक गुणांक जन्म ले लिया, फाई बराबर एल आई। इसे बोलते हैं कुंडली का स्वप्रेरकत्व। परिभाषा देखिए, फाई बराबर एल आई, तो एल बराबर फाई अपॉन आई। अगर आप आई का मान एक एम्पियर रख देंगे तो एल बराबर क्या हो जाएगा? फाई, एल बराबर फाई। मतलब किसी धारावाही कुंडली में एक एम्पियर की धारा भेजने पर उसके ऊपर जितना फ्लक्स कनेक्टेड होता है उस फ्लक्स की मात्रा को उस कुंडली का स्वप्रेरकत्व बोलते हैं। अब दो चीजें हैं, या तो फ्लक्स ज़्यादा कनेक्टेड हो सकता है या कम कनेक्टेड हो सकता है, और आ चुका है एल बराबर फाई और करंट फिक्स है वन एम्पियर। अगर फ्लक्स ज़्यादा कनेक्टेड होगा मतलब उस कुंडली का स्वप्रेरकत्व ज़्यादा है और कुंडली अच्छी है, और अगर स्वप्रेरकत्व कम होगा मतलब फ्लक्स कम कनेक्टेड होगा, और फ्लक्स कम कनेक्टेड होगा मतलब एल कम है, और एल कम है इसका मतलब कुंडली अच्छी नहीं है। तो स्वप्रेरकत्व कुंडली का वह गुण है जो यह बताता है कि एकांक धारा प्रवाहित किए जाने पर कुंडली में कितना फ्लक्स लिपटेगा, इसको बोलते हैं स्वप्रेरकत्व। यस, तो स्वप्रेरकत्व के लिए फार्मूला ई बराबर होता है एल आई, ई बराबर होता है कितना? एल आई। अब निकालते हैं स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल, स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल। देखिए आपके पास क्या आया, आपके पास आया phi is equal to L I, और आप जानते हैं ई इज इक्वल टू कितना होता है, minus d phi by D T, delta phi by delta T. इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए तो d phi by D T कितना आ जाएगा, यहाँ भी डी बाई डी टी और ये हो गया एल आई, एल तो कांस्टेंट होता है तो D I by D T, ये हो गया d phi by D T. तो E is equal to minus d phi by D T, तो E is equal to minus की जगह माइनस और d phi by D T की वैल्यू रखिए L D I by D T. इसे बोलते हैं स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल। मतलब इस कुंडली में जो फ्लक्स का परिवर्तन हो रहा है तो फ्लक्स के परिवर्तन की वजह से इस कुंडली के सिरों में एक विद्युत वाहक बल खुद के कुंडली में जनरेट हो जाएगा।
और यह विद्युत वाहक बल अगर ये प्लस है, ये माइनस है, तो विरोधी स्वर में यह विद्युत वाहक बल यहाँ पर बनेगा प्लस और यहाँ बनेगा माइनस, मतलब इस विद्युत वाहक बल की दिशा उल्टी होगी, उल्टे डायरेक्शन में, और इसका मान कितना होगा, minus L D I by D T. बोलो बच्चों समझ में आया कि नहीं आया?
आ गया sir.
E equal to minus L D I by D T, इसको बोलते हैं स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल। नोट कर लीजिए, आज के लिए इतना ही, कंप्लीट करते हैं।